हेलो विवार्ज, वेल्केम टो माई यूट्यूब चैनल, आजके आमार काचे एक्टी कोबर हैसे पोलेल छे, सेटी हलो, एक्टी आमी स्यावा ओफिस्ट देके नोटिफिक्ष्न पेहेची, शे ओरिजिन नोटिस्टी आमी आपनादे सम्मुक पस्तापन करवो, थार संगे आमी शिक्याम मंत्री बर्तमन कोर, रनुच पेगू, सारेर कुनो स्पीच शुनी नी, तताप यो मुक्क मंत्री हिमांतो विश्चर माँ चारे स्पीच आमी शुनी ची येबं, आमी आपना दर्केशे उपस्तापन करते पार्वो, तो जायोक आमी आगेर विडियो इमांतो विश्चर माँ चारे स्पीच्टी आमी उपस्तापन करे दिये ची, एकोर आमी आलोचना कर्वो, आपनेर सम्मुके जे नाटिस्टी येम पेह ची, शे नाटिस्टी होलो, शेबाव ओफिस्टेके एमात्रो अमार्का चेक्टी नाटिस एच्छे पोलाशे, शे ना 2019 बाव ओमिक्रोन एर बैक्सिन एर एक्टी दोज थाकते होवे, तो शेटी आपनार देखुन, बावड अफ सेकंडरे एडविशन आशाम तेके, जे नाटिस्टी चे, 7th February 2022, It is for general information of all concerned that there is a possibility in increase of COVID and Omicron positive case as such keeping in view the safety of the candidate appearing for the upcoming HSLC or HM examination 2022. It will be beneficial for the candidates to take at least the first dose of vaccination within the age group of 15 to 18 years as directed by the SOP of the Health Department within the month of February 2022. Further, it is also requested that all the head of the institution will take personal interest so that all the candidates who are appearing in the HSLC-HS examination 2022 are vaccinated. All right, that means that you will receive the vaccination vaccine, which will take the vaccination vaccine in the past two years as well. This is the original notification on the photo of the student, which you will see on the list of the participants. जुदिए आपनारा अखमे अशमेर मुक्क मंद्रिहमां तो विशुर माजारे कोता की निशुनार इच्छे था के ताहिल आमार आपनारा साब्स्क्राइब गोर चनल टेटाकून एबों आपनारा आमार चनल एग गिये आगेर वीडियो टी देखे निए